दोस्तों क्या आप भी network marketing या direct selling business के अंदर सफल होना चाहते हैं क्या आप भी social media platforms के माध्यम से अलग अलग successful leaders को सुनते रहते हैं और अपना knowledge बढ़ाने की कोशिस करते हैं अगर आपका जवाब हाँ है तो मेरा ये promise है कि आज का ये video आपके बहुत काम आने वाला है और आपकी journey of success में ये video अच्छा खासा contribution देने वाला है Hello dear friends, this is Ratnesh Tiwari, a proud direct seller in India's fastest growing direct selling company and once again I would like to welcome you all in our YouTube channel दोस्तों इस YouTube channel का उदेश है हर direct seller की जिन्दगी में values एड़ करना, उसकी journey of success में contribute करना Dear friends, आज मैं फिर से आपके सामने हाजिर हुआ हूँ हमारी V2V series का third video लेकर जी हाँ, हमारा first video था formula for income, हमारा second video था competition versus corporation और आज जो हमारा third video है, इसमें हम ये बाते करने वाले हैं कि social media platforms के माध्यम से कैसे हम सीखें ताकि हमारी success की speed बढ़ सकें और हम बहुत तेजी से अपने goals को achieve कर सकें दोस्तों network marketing business में, ये दुनिया के किसी भी काम में, मेरा भी ये मानना है कि इनसान को जादा से जादा knowledge collect करना चाहिए, क्योंकि जितना जादा knowledge आप लेंगे, आप उस काम में उतना जादा expert होते चले जाएंगे और दोस्तों, इसका एक बहुत ही अच्छा medium है, YouTube या social media आप अच्छे से अच्छे experts जो हैं, अपने घर पर बैठके उनके माध्यम से सीख सकते हैं, कि इस काम के अंदर सफल कैसे हुआ जाए लेकिन फिर भी, मैंने कई बार ऐसा देखा है, और शायद आपने भी ऐसा देखा होगा, कि कई ऐसे लोग हैं, जो YouTube या social media के माध्यम से knowledge collect करते हैं, लेकिन फिर भी, वो अपने जीवन में सफलता हासिल नहीं कर पाते हैं, उस knowledge को use नहीं कर पाते हैं, उसके पीछे क्या कार में समय हैं, तो चलो थोड़ा सा social media देख लेते हैं, चलो थोड़ा सा YouTube देख लेते हैं, कुछ वीडियो वाच कर लेते हैं, और स्क्रोल करते हुए, कोई भी वीडियो अगर सामने आता है, तो उसे देखना शुरू कर देते हैं, किसी ने अगर network marketing के बारे में सीखने का सोच तो कभी वो network marketing का वीडियो देख लेता है, किसी ट्रेनर को सुन लेता है, और बाद में वो comedy show भी देखना शुरू कर देते हैं, युवरास सिंग ने छे छक्के कैसे मारे ये भी देखना शुरू कर देते हैं, थोड़ा entertainment भी हो जाता है, और इसका नतीजा ये होता है, कि बह एक ही प्रकार के वीडियो को देखते हैं, बार-बार watch करते हैं, बहुत धेर सारे speakers को सुनते हैं, लेकिन फिर भी उनका कोई फायदा नहीं हो पाता है, कारण क्या है, कारण ये है कि जो knowledge आपने लिया है, अगर आपने उसका implement नहीं किया, तो दोस्तों वो knowledge किसी काम का नही लेकिन आपने कभी भी steering को छुआ तक नहीं, तो वो knowledge आपके किसी काम का नहीं है, मतलब बहुत सिंपल सी बात है, कि knowledge से काम नहीं चलने वाला है, जब तक आप knowledge का implement नहीं करेंगे, उसे अपनी जिंदगी में apply नहीं करेंगे, एक छोटी सी कहानी मुझे याद आती है, ठहर गई, क्योंकि वो एक दिव्वी चिडिया थी, वो कुछ इस तरीके से दिख रही थी, कि वो अपनी नजर वहां से हटा नहीं पारा था, जब वहां से वो आगे बढ़ने लगा, तो उस चिडिया से एक आवाज आई, और चिडिया ने ये बोला, कि मैं जाल में फसी हो सकता हूँ, और जाकर उसने चिडिया को बचाना शुरू किया, जैसे ही बचाना शुरू किया, जाल हटाना शुरू किया, तो चिडिया ने पहली बात बताई, और चिडिया ने पहली बात जो बोली, वो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट थी, और उसने बोला कि एक ब और उस समय में वो कुछ productive कर सकते थे, कुछ अच्छा कर सकते थे पहली बात जो कि उस इंसान को समझ में आई उसने थोड़ी सी और चिडिया की मदद करी जैसी ही चिडिया की मदद करी तो उसने दूसरी बात बताई और दूसरी बात ये थी कि कभी भी कोई भी ऐसी बात जो की logical न हो कोई भी ऐसी बात जो की logical न हो और first hand proved न हो उसे कभी भी मानना मत कितना भी तुम्हें समझा के बता दिया जाए लेकिन अगर उस बात के पीछे कोई logics तुम्हें समझ में नहीं आ रहे है और कुछ ऐसे लोग नहीं दिखाई दे रहे है या कोई ऐसी स्थिती परिस्थिती नहीं दिखाई दे रहे है जहाँ पर उस बात को प्रूव किया गया है तो उसे मानना मत वो बात गलत हो सकती है ये दोनों बाते उसे बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई कि वो चिडिया वहां से उड़ गई और उड़ते हुए चुकि वो चिडिया बोल सकती थी उसने पहले बोला था उड़ते हुए उस चिडिया ने ये बोला कि तुमने बहुत बड़ी बेवकूफी कर दी है मेरे पेट में कुछ हीरे हैं जिनकी कीमत कम से कम 50 लाख रुपे से जादा है और तुमने मुझे यू ही जाने दिया अगर तुम मुझे मारते और पेट से हीरे अगर निकाल लेते तो तुम्हारे पास इतने पैसे आ सकते थे और ये सुनकर वो इंसान पश्टाने लगा ये सुनकर उसने पेड़ पर अपन ग्यान ले लो ये तुम्हारे सबसे जादा काम आएगा तीसरा ग्यान ये है कि जो ग्यान लिया है अगर उसका इंप्लिमेंट नहीं किये तो अगला ग्यान लेने का कोई मतलब नहीं है मतलब पहला ग्यान था रिग्रेट मत करना और इस इंसान ने अभी अभी ग्यान लिय और तुरंद पश्तावा करना शुरू कर दिया कि हे भगवान मुझसे ये गलती हो गई दूसरा ग्यान दिया था जो बात logical नहों और first hand proved नहों उस पर कभी विश्वास नहीं करना चिडिया के पेट में हीरे क्या ये logical है क्या ये first hand proved है लेकिन फिर भी उसने विश्वास कर लिया और विश्वास करके उसने पश्ताना शुरू कर दिया dear friends मैंने आपको ये कहानी इसलिए सुनाई क्योंकि हमारे बहुत धेर सारे ऐसे friends हैं जो की knowledge धेर सारा collect करते हैं लेकिन उस knowledge को implement करने के उपर ध्यान नहीं देते हैं मेरी बात ध्यान से सुनियेगा लोग बोलते हैं कि knowledge is power बच्पन में हमने पढ़ा knowledge is power हमारे teachers आग भी पढ़ा रहे हैं knowledge is power लेकिन sorry to say मैं माफी चाहूंगा आज मैं आपको ये बोलना चाहूंगा कि ये सही नहीं है सिर्फ knowledge से power नहीं मिलता है ये पूरी तरह सही नहीं है knowledge is power के सामने applied लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है applied knowledge is power ये complete sentence है अगर आपने अपने जीवन में knowledge लिया और उसे कभी भी apply नहीं किया तो उस knowledge का कोई भी फाइदा होने वाला नहीं है so dear friends मेरा कहने का बिलकुल सीधा सा मतलब है कि आप YouTube वीडियो को जरूर watch करें आप successful leaders को जरूर सुनें आप बहुत धेर सारी motivational किताबों को जरूर पढ़ें basics को जरूर सीखें लेकिन जो आपने सीखा है उसे apply जरूर करें क्योंकि आपने अगर apply नहीं किया तो वो सारा knowledge waste हो जाएगा व्यर्थ हो जाएगा और आप अपने जीवन के अंदर सफल नहीं हो पाएगा dear friends, ऐसे कई धेर सारे लोग मैंने देखे हुए हैं कि वो एक बार में अगर list making सीखना चाते हैं ये network marketing की basic सीखना चाते हैं तो वो scroll करकर के कम से कम 5 वीडियो, 6 वीडियो और मैंने तो कई ऐसे लोग को देखा हुआ है वो 10-10 वीडियो देख लेते हैं ताकि उनके पास में knowledge धेर सारा हो जाए और कभी लोगों के सामने खड़े होकर वो उस knowledge को लोगों को बता सके, share कर सके और उन्हें वाहवाही मिल सके लेकिन दोस्तों हमें इन वीडियो को वाहवाही के लिए नहीं देखना है बलकि अगर actually हमें इस industry के अंदर सफल होना है अगर actually हमें हमारे dreams को achieve करना है तो हमें implement करना होगा मैं ये बोलता हूँ कि एक ही topic के उपर आपको 10 वीडियो के देखने की जरूरत नहीं है अगर एक वीडियो आपको अच्छा मिल गया है तो उस वीडियो को 10 बार देखने की जरूरत है अगर आप किताबे पढ़ना चाहते हैं और पढ़ना चाहिए जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है तो आपको 10 किताबे पढ़ने की जरूरत नहीं है बलकि एक ही किताब को 10 बार पढ़ने की जरूरत है क्योंकि जितनी जादा बार आप पढ़ेंगे जितनी जादा बार आप देखेंगे उतना जादा अच्छे से उन चीजों को आप apply कर पाएंगे और अपने जीवन में सफल हो पाएंगे अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को आप हिट कर लें ताकि यह सारे के सारे वीडियो आपको प्रॉपर सिक्वेंस में मिले आप जो बाते बताई जा रही हैं उसको implement कर सकें knowledge को apply कर सकें और आपकी journey of success में इस चैनल के माद्यम से एक अच्छा contribution हो सकें तो बने रही है हमारे साथ stay tuned thank you so much जै हिंद